नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। राजधानी रांची समेत आसपास के इलाकों में बदला मौसम, सुबह से हो रही बूंदाबांदी, अगले 48 घंटों तक मध्यम दर्जे की बारिश की चेतावनी। राजधानी रांची और आसपास के कई जिलों में चक्रवात मिचौंग का असर दिखने लगा है। सुबह से ही बूंदाबांदी हो रही है। रुक रुक कर बारिश होने से जनजीवन पर भी असर दिख रहा है। वहीं तमिलनाडु तट से टकराने के बाद मिचौंग आंध्र प्रदेश की ओर बढ़ रहा है। इसके आज दोपहर मछलीपट्टनम के आसपास टकराने की उम्मीद है। मौसम केंद्र के प्रभारी निर्देशक अभिषेक आनंद ने कहा कि 6 और 7 दिसंबर को राज्य के करीब करीब सभी हिस्से में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। 8 दिसंबर तक बादल रहेंगे, इससे न्यूनतम तापमान चढ़ा रहेगा, जबकि बादल की वजह से अधिकतम तापमान गिर सकता है। 8 दिसंबर तक बादल रहेंगे, इससे न्यूनतम तापमान चढ़ा रहेगा, जबकि बादल की वजह से अधिकतम तापमान गिर सकता है। राज्य के दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य इलाके में बारिश हल्के से मध्यम दर्जे की होगी। इन हिस्सों में पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, रांची, खूंटी, रामगढ़, हजारीबाग जिला शामिल है। इस दौरान लोगों को अधिक ठंड का सामना नहीं करना पड़ेगा। धनबाद जेल हत्याकांड मामले में हाईकोर्ट सख्त, घटना में बड़ी साजिश और पॉलिटिकल एंगल, एसआईटी से हो जांच, अदालत ने सरकार से मांगा जवाब। झारखंड हाईकोर्ट ने धनबाद मंडल जेल हत्याकांड मामले में स्वतः संज्ञान लिया है। इस मामले में आज सुनवाई हुई। अदालत ने हाइब्रिड मोड में सुनवाई की। सुनवाई के दौरान जेल आईजी उमाशंकर सिंह उपस्थित रहे। इस दौरान उन्होंने अब तक की स्थिति और उठाए गए कदम की जानकारी दी। सुनवाई के दौरान अदालत ने सरकार का पक्ष रख रहे महाधिवक्ता राजीव रंजन से पूछा कि इस हत्याकांड मामले में बड़ी साजिश और पॉलिटिकल एंगल दिख रहा है, ऐसे में राज्य सरकार मुख्यालय स्तर पर एसआईटी बनाकर जांच कर सकती है या नहीं। अदालत ने इस सवाल का जवाब देने को कहा है। अदालत की ओर से सरकार को जवाब देने के लिए एक सप्ताह का समय दिया गया है। इस मामले की अगली सुनवाई 12 दिसंबर को निर्धारित की गई है। हत्याकांड मामले में सरकार की ओर से महाधिवक्ता राजीव रंजन एवं वकील पीयूष चित्रेश ने पक्ष रखा। वहीं आईजी प्रिजन उमाशंकर सिंह कोर्ट के समक्ष वर्चुअल रूप से उपस्थित रहे और कोर्ट के सवालों का जवाब दिया। झारखंड में सहिया को ई स्कूटी मिलेगी, ये है प्रावधान। झारखंड सरकार राज्य में कार्यरत सहिया को ई स्कूटी देगी। स्कूटी इलेक्ट्रिक होगी, यानी कि पेट्रोल भराने की कोई भी झंझट नहीं होगी। साथ ही इसे चलाने के लिए सहिया बहनों को लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसे लेकर बीते महीने दिल्ली में आयोजित एनएचएम की बैठक में एनएचएम झारखंड के लिए केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है। फिलहाल इस योजना को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लागू करने की मंजूरी दी गई है। इसके साथ ही पहले दुर्गम क्षेत्रों में काम करने वाली सहिया बहनों को स्कूटी दी जाएगी। इसके बाद धीरे-धीरे इस योजना का राज्य भर में विस्तार किया जाएगा।
बोकारो एयरपोर्ट से 28 फरवरी से शुरू होगी उड़ान, नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने तय की है तारीख। बोकारो व आसपास के जिले के लोगों के लिए खुशखबरी है। बोकारो एयरपोर्ट से उड़ान की तारीख तय कर ली गई है। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने बोकारो हवाई अड्डा के परिचालन की तारीख 28 फरवरी 2024 मुकर्रर की है। सोमवार को यह जानकारी बोकारो विधायक बिरंची नारायण ने दी। विधायक ने सोमवार को बताया कि एयरपोर्ट की सभी बाधाएं दूर हो गई हैं। बहुत जल्द लोग बोकारो से हवाई उड़ान की सेवा प्राप्त कर सकेंगे। सोमवार को बोकारो एयरपोर्ट पर फायर ब्रिगेड का विशेष वाहन रैपिड इंटरवेंशन व्हीकल पहुंचा। इस वाहन को हवाई अड्डे में खास कर स्थापित किया जाता है ताकि आग लगने जैसी बड़ी दुर्घटना को रोका जा सके। इसमें 6000 लीटर पानी की कैपेसिटी होती है, जहां प्रति मिनट 3000 लीटर के हिसाब से पानी छोड़ा जाता है। वहीं वाहन से विशेष झाग भी निकलता है जो फौरन आग पर काबू पा लेता है। एयरपोर्ट के लिए अग्निशमन विभाग के 16 प्रशिक्षित कर्मी भी पहुंचे। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। हजारीबाग में सड़क दुर्घटना, ट्रेलर चालक की मौत, उपचालक घायल। हजारीबाग जिले के चरही थाना क्षेत्र के चरही ओवरब्रिज के पास सोमवार सुबह करीब छह बजे सड़क दुर्घटना हो गई। इस हादसे में ट्रेलर चालक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि उपचालक गंभीर रूप से घायल हो गया। जानकारी के अनुसार ट्रेलर हजारीबाग से रांची की ओर जा रहा था। चरही ओवरब्रिज के पास दो खड़ी एलपी ट्रैक को धक्का मारते हुए ट्रेलर ओवरब्रिज के किनारे डिवाइडर में जा टकराया और दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिससे ट्रेलर चालक की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि उपचालक गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना की सूचना पाकर चरही पुलिस मौके पर पहुंची और घायल उपचालक को उचित इलाज के लिए सदर अस्पताल भेज दिया। खबर लिखे जाने तक मृतक की पहचान नहीं हो पाई थी। रांची में आठ लड़कियों का न्यूड वीडियो वायरल, कैसे बचे या शिकायत करें, जाने डीप फेक के बारे में सब कुछ। आजकल डीप फेक शब्द काफ़ी सुर्खियों में है। डीप फेक के मामले बढ़ते जा रहे हैं। सेलिब्रिटी से लेकर राजनीति क्षेत्र से जुड़े लोगों के आए दिन रियल वीडियो के चेहरे को दूसरे चेहरे में लगाकर सोशल मीडिया पर वायरल किया जा रहा है। सरकार द्वारा इस पर शिकंजा कसने के लिए भरपूर कोशिश की जा रही है। यह पुलिस प्रशासन का नया सिरदर्द बन चुका है। हाल के दिनों में डीपफेक तकनीक का शिकार होने वाली मशहूर हस्तियों में रश्मिका मंदाना, कैटरीना कैफ, काजोल, आलिया भट्ट, सारा तेंदुलकर, बिजनेसमैन रतन टाटा शामिल हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस पर चिंता जता चुके हैं। पिछले दिनों प्रधानमंत्री ने कहा था कि डीपफेक देश के सामने मौजूद सबसे बड़े खतरों में से एक है। इससे अराजकता पैदा हो सकती है। उन्होंने मीडिया से अपील की है कि डीपफेक को लेकर लोगों को जागरूक किया जाए। प्रधानमंत्री ने यह भी बताया कि हाल ही में उन्होंने एक वीडियो देखा जिसमें उन्हें गरबा गाते हुए दिखाया गया था। मुझे खुद लगा कि यह क्या बना दिया, यह चिंता का विषय है। हालांकि यह वीडियो पूरी तरह से फेक था।
अबुआ आवास योजना, इस साल देने हैं दो लाख आवास, दस दिनों में ही आ गए आठ लाख अट्ठारह हजार आवेदन। झारखंड सरकार ने राज्य के आठ लाख पाँच हजार आवास विहीन लोगों के लिए अबुआ आवास योजना आरंभ की है। इस योजना के तहत वर्ष 2025 से 26 तक सबको आवास देना है, जिसमें तीन कमरों का पक्का मकान होगा। राज्य सरकार ने इस वित्तीय वर्ष यानी 2023-24 के लिए दो लाख आवास देने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इसी दौरान 24 नवंबर से आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान की शुरुआत हो गई है। इस अभियान में आवास के लिए भी आवेदन लेने का निर्देश है। पिछले 10 दिनों में रिकॉर्ड आठ लाख अठारह हजार नौ सौ इक्यावन आवेदन केवल अबुआ आवास योजना के लिए आए हैं। 24 नवंबर से आरंभ हुए सरकार आपके द्वार अभियान में अब तक कुल एक हजार आठ सौ उनसठ कैंप राज्य भर में लगाए गए हैं, जहां कुल पंद्रह लाख अट्ठारह हजार तिरासी आवेदन आए हैं, जिसमें आधे से अधिक आवेदन यानी आठ लाख अट्ठारह हजार केवल अबुआ आवास योजना के लिए है। इसके बाद धोती, साड़ी, लुंगी वितरण योजना के तहत एक लाख सत्रह हजार आवेदन आए हैं। वहीं कंबल वितरण के लिए करीब संतानवे हजार आवेदन आए हैं। शेष आवेदन सरकार की अन्य योजनाओं के लिए हैं। गढ़वा में सड़क दुर्घटना, कपड़ा व्यवसायी की मौत। गढ़वा जिले के भवनाथपुर थाना क्षेत्र के ब्लॉक मोड़ रहने वाले 35 वर्षीय कपड़ा व्यवसायी राजकुमार शाह की सड़क दुर्घटना में मौत हो गई। राजकुमार शाह सोमवार की देर रात भवनाथपुर थाना क्षेत्र के बैगाडीह गांव में बाइक से एक कार्यक्रम में गया था, जहां से लौटते समय भवनाथपुर नगर उटारी मुख्य सड़क पर छमैलवा गांव के समीप वह दुर्घटना का शिकार हो गया और मौके पर ही उसकी मौत हो गई। घटना की सूचना के बाद भवनाथपुर पुलिस के शव को पोस्टमार्टम के लिए गढ़वा भेज दिया गया है। इधर अचानक हुए सड़क हादसे में कपड़ा व्यवसायी की मौत के बाद भवनाथपुर व्यवसायियों में शोक व्याप्त है। वहीं घर में अकेला कमाऊ सदस्य खो जाने से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। Tata Hatia MEMU passenger train के इंजन पर लगी आग, यात्रियों में मची अफरा तफरी। सरायकेला खरसावां जिले के चांडिल अनुमंडल में रांची मुरी रेलखंड के लेटेमदा रेलवे स्टेशन पर Tata Hatia MEMU passenger train के इंजन के ऊपर आग लग गई। ट्रेन में सवार सभी यात्री कुछ देर के लिए ट्रेन से उतर गए। हालांकि घटना की सूचना पर लटेमदा रेलवे स्टेशन के रेलकर्मी फौरन मौके पर पहुंचे और कुछ देर में आग पर काबू पा लिया। बता दें कि Tata Ranchi MEMU passenger train सात बजकर चौंतीस मिनट पर लटेमदा रेलवे स्टेशन पर पहुंची थी। लटेमदा रेलवे स्टेशन पर किसी की नज़र ट्रेन के ऊपर पड़ी तो देखा कि ट्रेन के इंजन के ऊपर शॉर्ट सर्किट हो रहा है, जिससे आग निकल रही है। ट्रेन में आग लगने की खबर सभी यात्रियों के पास पहुंच गई। करीब आधा घंटा तक रुकने के बाद Tata MEMU passenger train Hatia के लिए रवाना हो गई।
चक्रवाती तूफान मिचौंग का खौफ, झारखंड की 10 ट्रेनें रद्द, वंदे भारत का रूट बदला। चक्रवाती तूफान मिचौंग की वजह से झारखंड से चलने वाली कम से कम 10 ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। वहीं दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के नागपुर मंडल में विकास कार्यों की वजह से झारखंड, बिहार, बंगाल, महाराष्ट्र समेत कई राज्यों की ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। दक्षिण पूर्व रेलवे के चक्रधरपुर मंडल की कई ट्रेनें प्रभावित रहेंगी। दक्षिण पूर्व रेलवे रांची मंडल की ओर से शनिवार 2 दिसंबर को यह जानकारी दी गई है। इसके मुताबिक रांची के रास्ते चलने वाली बरौनी कोयम्बटूर साप्ताहिक express special train, Coimbatore Barauni साप्ताहिक express special train, Dhanbad Alappuzha express train और अलाप्पुझा धनबाद एक्सप्रेस ट्रेन को रद्द कर दिया गया है। इसके अलावा हटिया सरम विश्वेश्वरैया बेंगलुरु एक्सप्रेस ट्रेन को भी रद्द कर देना पड़ा। अमन सिंह हत्याकांड का असर, रांची के जेल में पाबंदी, मोबाइल चाबी समेत इन चीजों पर रोक। धनबाद जेल में अपराधी अमन सिंह की हुई हत्या के बाद रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा की सुरक्षा सख्त कर दी गई है। रांची जेल में तैनात कर्मियों को भी किसी तरह का सामान अंदर ले जाने पर रोक लगा दी गई है। यहां तक कि ड्यूटी के दौरान कर्मचारियों को पास में मोबाइल तक रखने पर पाबंदी लगा दी गई है। जेल प्रशासन ने कर्मियों को चेतावनी दी है कि अगर किसी कर्मचारी के पास ड्यूटी के दौरान मोबाइल पाया जाता है तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। जेल प्रशासन के आदेश के बाद गेट में प्रवेश करने के दौरान हर कर्मचारी की तलाशी ली जा रही है। घर की चाबी से लेकर किसी तरह का सामान तलाशी के दौरान मिलता है तो उसे प्रवेश नहीं करने दिया जा रहा है। सामान को गाड़ी या फिर अन्य जगह पर रखवाने के बाद ही कर्मियों को जेल के भीतर जाने की इजाजत दी जा रही है। बोकारो में होमगार्ड भर्ती में 550 से अधिक अभ्यर्थियों ने लगाई दौड़। शहर के सेक्टर चार स्थित मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम में गृह रक्षकों होमगार्ड के चयन की प्रक्रिया के सातवें दिन सोमवार को गैर तकनीकी शहरी के पुरुष व महिला अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता व लिखित जांच परीक्षा हुई। इस दौरान 550 से अधिक पुरुष व महिला अभ्यर्थियों ने दौड़ लगाई। इसमें काफी संख्या में अभ्यर्थी सफल हुए हैं। इसके बाद अभ्यर्थियों की हाइट व चेस्ट की जांच हुई। गृह रक्षक कमांडेंट रवि कुमार कुजूर ने बताया कि भर्ती प्रक्रिया पूर्ण पारदर्शी और काबिलियत पर निर्भर है। उन्होंने सभी अभ्यर्थियों से अपील की है कि किसी भी दलाल के चक्कर में न पड़े। बताया कि 5 दिसंबर को बहाली प्रक्रिया में गैर तकनीकी शहरी के पुरुष व महिला क्रमांक संख्या एक ग्यारह हजार पाँच सौ एक से क्रमांक संख्या तेरह हजार छः सौ चौवन तक के अभ्यर्थी शामिल होंगे। वहीं बहाली प्रक्रिया की निगरानी सिटी डीएसपी कुलदीप कुमार, उत्पाद विभाग के आयुक्त उमाशंकर सिंह, होमगार्ड प्रशिक्षु commandant Nilima Suren, home guard company commander Majid Alam सहित अन्य पदाधिकारी शामिल रहे।
पिता ने नहीं दिलाई महंगी केटीएम बाइक, छात्र ने दूसरे से लूट लिया। रांची के रातू के रहने वाले एक लड़के को जब पिता ने केटीएम बाइक नहीं दिलाई तो उसने अपनी इच्छा पूरी करने के लिए गलत रास्ता अपनाया। छात्र ने अपनी शौक को पूरा करने के लिए बाइक दूसरे से लूट ली। धुरवा थाना पुलिस ने इस मामले का खुलासा करते हुए बताया कि धुरवा डैम साइड से बाइक चोरी के दो लुटेरे को गिरफ्तार किया गया है। इनके नाम रैनित उरांव और राजकुमार है। पुलिस ने बताया कि रैनित कॉलेज का छात्र है। उसने अपने पापा से केटीएम बाइक मांगी थी, लेकिन पिता ने उसे देने से इनकार कर दिया। रैनित ने अपनी इच्छा पूरी करने के लिए एक साथी के साथ मिलकर एक केटीएम बाइक लूट कर फरार हो गया। सिटी एसपी ने बताया कि एक दिसंबर को धुरवा डैम के पास मांडर का एक युवक केटीएम बाइक लेकर आया था। नकली हथियार के बल पर रैनित और राजकुमार से उससे बाइक लूट ली। सड़क पर खड़ी हाईवा से टकराया तेज रफ्तार बाइक सवार, युवक की गई जान, महिला घायल। गोड्डा जिले में दो अलग अलग सड़क हादसे में दो की जान चली गई। महागामा में दिन में बाइक सवार बयालीस वर्षीय युवक की धक्के से मौत हो गई। दूसरी ओर गोड्डा पोड़ैयाहाट मार्ग के भटौंदा के समीप तेज रफ्तार से आ रहा बाइक सवार खड़ी हाईवा से टकरा गया। इसके बाद सवार की मौत हो गई। मृतक व घायल की पहचान नहीं की जा सकी है। घटना सोमवार के देर शाम तकरीबन साढ़े सात बजे की है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार बाइक पर दो लोग सवार थे। बाइक चला रहे युवक की इस दुर्घटना में जान चली गई है। वहीं महिला की हालत गंभीर बनी हुई है। दोनों की पहचान करने का प्रयास पुलिस कर रही है। दोनों पोड़ैयाहाट से गोड्डा आ रहे थे। बाइक चला रहे युवक के सिर में गंभीर चोटें आई हैं। बताया जाता है कि बाइक सवार खड़ी हाईवा से टकरा गया। हाईवा की भी गलती थी कि सड़क से उतार कर वाहन को रखना चाहिए था। बाइक सवार तेज रफ्तार में था, इसलिए अनियंत्रित होकर खड़ी हाईवा से टकरा गया। पोड़ैयाहाट थाना प्रभारी ने दुर्घटना में घायलों को इलाज के लिए सदर अस्पताल भेजा। युवक को देखते ही चिकित्सक ने मृत घोषित कर दिया। महिला को प्राथमिक उपचार किए जाने के बाद भागलपुर मायागंज रेफर कर दिया गया। महिला की हालत भी सही नहीं है। थाना प्रभारी ताराचंद ने बताया कि बाइक को जब्त किया गया है, साथ ही हाईवा को भी जब्त कर लिया गया है। बाइक सवार का पता लगाने का प्रयास किया जा रहा है। पहले कोरोना ने बर्बाद किया, अब विपक्ष षड्यंत्र रच रहा है, hemant soren. मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा कि हमारी सरकार आपके घर तक विकास योजनाओं को पहुंचाने के लिए कटिबद्ध है। चार साल में पहले कोरोना के कारण दो साल बर्बाद हुआ और इसके बाद जब विकास का काम करना शुरू किया तो विपक्ष के लोग षड्यंत्र रच रहे हैं। सरकार हमारी बनी नहीं कि गिराने की बात की जाने लगी। जब भी विकास करने के लिए हम आगे बढ़ते हैं और केंद्र सरकार से बकाया राशि मांगते हैं तो हमारे पीछे सीबीआई को लगा दिया जाता है। ये बातें मुख्यमंत्री ने सोमवार को गिरिडीह के झंडा मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में कही। उन्होंने कहा कि झारखंड में कोल इंडिया कमाई कर रही है, लेकिन हमारा बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए नहीं मिल रहे हैं। अगर हमें यह राशि मिल जाती है तो हम हर गरीब को आवास, रोजगार देते, जो नहीं दे पा रहे हैं। यदि यह राशि मिलती है तो ग्यारह सौ के स्थान पर पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर लोगों को देते। वहीं राज्य में पंद्रह हजार गुणवत्तापूर्ण स्कूल खोलते और दस लाख से भी ज्यादा सरकारी पदों पर बहाली होती। रिम्स में सुरक्षा से खेल, तैनात जवान खेलते हैं लूडो, फरार हो जाते हैं कैदी, दो साल में ग्यारह भागे। इलाज के नाम पर जेल से रिम्स आकर भर्ती होने वाले नक्सली अपराधी खूब मौज कर रहे हैं। यहां सुरक्षा के साथ खिलवाड़ हो रहा है। बने भी क्यों नहीं, जब पुलिस अधिकारी ही सो रहे हैं। रिम्स में भर्ती कैदियों की सुरक्षा का जायजा लेने के लिए कभी कोई पुलिस अधिकारी नहीं आता। हद तो यह है कि चंद कदमों की दूरी पर स्थित बरियातू थाने से थानेदार भी रिम्स पहुंचकर कैदियों की सुरक्षा व्यवस्था देखना उचित नहीं समझते। पुलिस अधिकारियों के लापरवाह रवैये की वजह से ही रिम्स में भर्ती कैदियों की सुरक्षा में तैनात जवान ड्यूटी के नाम पर समय काटते हैं। उनका पूरा समय नक्सली व अपराधी के परिजनों के साथ मोबाइल पर लूडो और वीडियो गेम खेलने में बीतता है। यही कारण है कि मौका पाते ही कैदियों के फरार होने की घटनाएं रिम्स में हो रही हैं। विधानसभा चुनाव परिणाम पर बोली महुआ माजी, सीएम हेमंत जनता के बीच, झारखंड में नहीं पड़ने वाला कोई असर। राज्यसभा सांसद महुआ माजी ने चार विधानसभा चुनाव के परिणाम पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि इस चुनाव का लोकसभा के चुनाव व झारखंड विधानसभा के चुनाव पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। मुख्यमंत्री hemant soren जनता से जुड़कर काम कर रहे हैं, जनता के बीच पहुंच रहे हैं। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चलाकर जनता की समस्या सुन रही है। अब जनता को ऑफिस के चक्कर नहीं लगाने पड़ रहे हैं। श्रीमती मांझी ने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार ने सीबीआई, ईडी का इस्तेमाल कर विपक्षी नेताओं को भ्रष्टाचारी साबित करने में जुटी हुई है। विपक्ष के नेताओं के खिलाफ भ्रम फैलाया जा रहा है। भाजपा नेताओं और इनके सहयोगी पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। महाराष्ट्र में जिनके खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, उनके एनडीए में शामिल होने के बाद कोई कार्रवाई नहीं हुई है। गिरिडीह में पॉक्सो एक्ट के तहत दो आरोपी गिरफ्तार, भेजे गए जेल। मुफस्सिल थाना पुलिस ने सोमवार को पॉक्सो एक्ट के दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। गिरफ्तार अभियुक्तों में मुफस्सिल थाना क्षेत्र के एक गांव का रहने वाला अनिल यादव और जतिन कुमार दास हैं। यह जानकारी मुफस्सिल थाना प्रभारी कमलेश पासवान ने दी। उन्होंने बताया कि रविवार को मुफस्सिल थाना क्षेत्र के एक गांव से नाबालिग के साथ दुष्कर्म किए जाने का मामला प्रकाश में आया था। इसे लेकर पीड़िता की मां ने थाना में आवेदन देकर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की थी। पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए कांड संख्या तीन सौ पचासी बटा तेईस पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज करते हुए दोनों अभियुक्तों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
हाईकोर्ट ने कहा षड्यंत्र था, एसआईटी की जांच हो। गैंगस्टर अमन सिंह हत्याकांड मामले को लेकर झारखंड हाईकोर्ट में मंगलवार को सुनवाई हुई। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान कहा कि यह घटना एक किसी षड्यंत्र की ओर इशारा करता है। जेल में हथियार पहुंचना और हत्या होना कोई छोटी बात नहीं है। कोर्ट ने एसआईटी का गठन कर मामले की जांच का आदेश दिया है। साथ ही कहा है कि सरकार भी इस पूरे मामले पर अपना जवाब दाखिल करे। बता दें कि jail IG Umashankar Singh video conferencing के जरिए जुड़े हुए थे। कोर्ट ने उनसे पूछा कि अब तक की जांच में क्या पता चल पाया है। पलामू में भदुमा रेलवे फाटक के पास युवक का शव बरामद, हत्या की आशंका। पलामू में उटारी रोड व सतबहिनी रेलवे स्टेशन के बीच में स्थित भदुमा रेलवे फाटक के पास से एक युवक का शव बरामद हुआ है। युवक का शव रेलवे ट्रैक पर पड़ा हुआ था। मृतक की पहचान नहीं हो पाई है। ऐसा माना जा रहा है कि युवक चलती ट्रेन से असंतुलित होकर गिर पड़ा है या यह भी आशंका जताई जा रही है कि हत्या कर शव को रेलवे ट्रैक पर फेंक दिया गया हो। पुलिस अभी तक कोई भी निष्कर्ष नहीं पहुंच पाई है। फिलहाल मामले की छानबीन की जा रही है।
इसी तरह से झारखंड की और छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।